दर्शकों, Aam Admi Party कहती थी कि हम एक परिवार की तरह हैं, हम सब एकजुट हैं, लेकिन जैसे ही Kejriwal जेल गए वैसे ही पार्टी के भीतर कितने मतभेद हैं खुलकर सामने आने लगे हैं। जैसे ही CM Kejriwal शराब घोटाले के आरोप में जेल में गए, वैसे ही पार्टी के भीतर दो फार होने लगा है। मुद्दा अब पार्टी के भीतर ये बनने लगा है कि पार्टी की कमान संभालेगा कौन, पार्टी के भीतर किसका वर्चस्व होगा। पार्टी के भीतर अटकलें लगने लगी हैं कि पार्टी पर कब्जे की कोशिश होने लगी है। दोस्तों, आपके भीतर गुटबाजी होने लगी है। प्राथमिक तौर पर देखा जाए तो पता लगता है कि पार्टी के भीतर दो गुट बन रहे हैं। एक गुट है Sanjay Singh का तो दूसरा गुट है आतिशी और Saurabh Bhardwaj का। दोनों के ही बयानों को अगर आप सुनेंगे तो किस तरह Sanjay Singh पार्टी पर हावी होना चाहते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Saurabh Bhardwaj Arvind Kejriwal की पत्नी को आगे करके सत्ता की मलाई बैकडोर से खाना चाहते हैं। कैसे आप में CM पद को लेकर अटकलों का बाजार गर्म हो गया है, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Arvind Kejriwal के जेल जाने के बाद Aam Admi Party में CM पद को लेकर चर्चा तेज है कि अगर Kejriwal इस्तीफा देते हैं तो CM कौन बनेगा। हालांकि अभी तो पार्टी का कहना है कि CM Arvind Kejriwal ही रहेंगे और वो जेल से ही सरकार चलाएंगे, लेकिन ज्यादा दिनों तक ये संभव नहीं है। ऐसे में Kejriwal के इस्तीफे के बाद क्या Aam Admi Party के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की जगह उनकी पत्नी Sunita Kejriwal दिल्ली की CM होंगी? इसका जवाब तो पार्टी के बड़े नेता और मंत्री सीधे तौर पर नहीं दे रहे हैं, लेकिन Saurabh Bhardwaj ने साफ कर दिया है कि Sunita Kejriwal की Aam Admi Party में बड़ी भूमिका होगी। दिल्ली के मंत्री Saurabh Bhardwaj ने कहा कि Sunita Kejriwal मौजूदा परिस्थिति में पार्टी को एकजुट रखने के लिए सही व्यक्ति है। उन्होंने कहा कि Sunita Kejriwal की मौजूदगी का पार्टी काडर पर सकारात्मक प्रभाव पड़ा है। Sunita Kejriwal ने हमेशा कहा है कि वो दिल्ली के CM Arvind Kejriwal की मैसेंजर हैं। Saurabh Bhardwaj ने कहा कि पार्टी की राजनीति न केवल इसके मैनिफेस्टो के इर्द गिर्द घूमती है, बल्कि सपोर्ट बेस, काडर और टॉप लीडरशिप के बीच का कनेक्शन भी संगठन को साथ रखने में अहम भूमिका निभाता है। तो वहीं एकजुटता की बात करने वाली पार्टी के बड़े नेता Sanjay Singh अपनी ही सरकार के मंत्री Saurabh Bhardwaj से जुदा राय रखते हैं। दरअसल जब आप सांसद Sanjay Singh से पूछा गया कि क्या Sunita Kejriwal को दिल्ली का CM बनाया जा सकता है, इसके जवाब में Sanjay Singh ने कहा कि दिल्ली के CM Arvind Kejriwal थे, हैं और आगे भी रहेंगे। हमने एक सर्वे करवाया है जिसमें पता चला है कि दिल्ली वाले चाहते हैं कि Arvind Kejriwal ही दिल्ली के CM बने रहे। Sanjay Singh ने आगे यह भी कहा कि सहारा ग्रुप के चीफ सुब्रत राय को जेल में कंप्यूटर और इंटरनेट की सुविधा दी गई थी, जिससे वो अपना ऑफिस चला सकते थे। जब तक Arvind Kejriwal को जमानत नहीं मिलती तब तक सरकार चलाने के लिए उन्हें भी ऐसी ही सुविधाएं मिलनी चाहिए। Aam Admi Party की लीडरशिप में कोई चेंज नहीं होने वाला है। दर्शकों, अब समझने की जरूरत है कि आप में भी गुटबाजी की नींव पड़ चुकी है। अब ये बगावत के रूप में कब उभरेगी ये देखने वाली बात है, क्योंकि Saurabh Bhardwaj तो Sunita को आगे कर रहे हैं, तो वहीं Arvind Kejriwal भी पत्नी के जरिए वीडियो संदेश जारी करवाते हैं। लेकिन Sanjay Singh ऐसा क्यों कह रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।